यार मैंने काफ़ी सारे कमेंट्स पढ़े हैं, उसमें काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि भाई BSNL का 4G कब आएगा, और कुछ तो ऐसे महानुभाव हैं जो पूछ रहे हैं BSNL का 5G कब आएगा। तो आज की इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाले हैं कि BSNL का 4G कब आएगा और BSNL का 5G कब आएगा। या हमें सपने ही दिखा रहा है BSNL, या हम सपनों में ही जिएंगे BSNL का 4G आएगा, BSNL का 5G आएगा, आएगा भी हकीकत में या नहीं आएगा। तो आज की इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे। तो वीडियो में शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहना, क्योंकि अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आप जो है कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन मिस कर जाएंगे, जिससे आपको अधूरी नॉलेज मिलेगी और आपको वीडियो समझ में भी नहीं आएगी। तो मैं बता दूं, bsnl 4G पे काम तो कर रहा है, bsnl 4G पे काम कर रहा है TCS के साथ मिलके और BBNL के साथ मिलके, यानी BBNL का जो फाइबर पड़ा हुआ है, BBNL भी एक BSNL का पार्ट है और BBNL के पास भी जो है फाइबर है। हालांकि वो गवर्नमेंट के लिए काम करता है, BSNL private sector के लिए काम करता है, मतलब प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों को सर्विसेज प्रोवाइड करता है, और, और BBNL mainly government को ही सर्विस प्रोवाइड करता है। तो दोनों के फाइबर मिल जाएंगे, यानी BSNL का जितना भी फाइबर है, BBNL का जितना भी फाइबर है, दोनों फाइबर मिला के उसके बाद 4G के टावर्स लगाए जाएंगे। तो मैं बता दूं, पूरे देश का, पूरे इंडिया का सबसे ज़्यादा फाइबराइज्ड टावर जिसके पास होगा वो BSNL के पास होगा। हालांकि अभी किसी के पास नहीं, अभी सिर्फ jio के पास ही है सबसे ज़्यादा फाइबराइज्ड टावर। आने वाले टाइम में अगर ऐसा होता है, हालांकि BSNL ने यह प्रस्तावित कर दिया है और बता दिया है BBNL और BSNL एक होके सारे टावर्स को फाइबराइज्ड करेंगे, और BSNL का प्लान है कि इस साल के एंड तक 75% जो उनके टावर्स हैं, 75% टावर्स को जो है फाइबराइज्ड कर दिया। फाइबराइज्ड करने से फ़ायदा क्या रहेगा कि BSNL जब भी अपना 5G roll out करेगा या जब भी अपना 4G plus roll out करेगा, तब उनको जो है बेहतरीन स्पीड देखने को मिलेगी, क्योंकि फाइबर मतलब तार से आया हुआ कनेक्शन, जब तार से ट्रैवल करेगा डेटा तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ आएगा और काफ़ी ज़्यादा आपको स्पीड अच्छी मिलेगी। वहीं पे बात करें बाई एयर की, तो बाई एयर आप जानते हैं कहीं हवा चल रही है, कहीं आंधी चल रही है, कहीं डिवाइस ख़राब, कहीं डिवाइस हीट हो रही है, क्योंकि डिवाइस टावर पे भी काफ़ी ऊंचाई पे लगाई जाती है, उसका भी जब टेम्परेचर बढ़ जाता है तो उसकी भी जो विजिबिलिटी होती है या उसकी खींचने की क्षमता या जो है इंटरनेट फेंकने की क्षमता काफ़ी ज़्यादा कम हो जाती है। तो इस वजह से अगर देखा जाए तो जो फाइबराइज्ड होंगे टावर, उनको ज़्यादा नेटवर्क खींचने की ज़रूरत नहीं होगी, उनको नेटवर्क जो है फाइबर से मिल जाएगा और बाकी आपको रोल आउट करेंगे अपने मॉडम्स के थ्रू। तब ज़्यादा मैकेनिज्म नहीं रह जाएगा, सिंपल सी चीज़ हो जाएगी कि, कि तार से आपको इंटरनेट आ रहा है और बाकी आपको मॉडम से डिस्ट्रीब्यूट होना है, सिंपली इतना हो जाएगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा कमाल और धमाल हो जाएगा। तो अभी जो लोग पूछ रहे थे भाई BSNL का 5G आएगा या नहीं आएगा, तो मैं यार उनको सिंपली से ये आंसर देना चाहता हूँ कि भाई BSNL का 4G तो आ जाने दो। मैं आपको बता दूं BSNL का 4G पैचेस में रोल आउट होगा 15 अगस्त से लेकर दिसंबर 2022 तक पूरे इंडिया में आपको देखने को मिल जाएगा। और BSNL का 4G काफ़ी ज़्यादा हद तक अच्छा होने वाला है, क्योंकि मैं जिस एरिया में रहता तो पहले BSNL का 2G 3G network भी नहीं आता था, लेकिन अभी मैंने दो दिन पहले BSNL का सिम खरीदा है जिसमें मेरे को अच्छी खासी इंटरनेट की स्पीड देखने को मिल रही है 3G पे। हालांकि मेरे इधर 4G अभी नहीं आया है, लेकिन उम्मीद जताई जा रही है कि लखनऊ में जो है 4G लॉन्च हो, क्योंकि मैं मेन सिटी में रहता हूँ लखनऊ की, तो अगर शायद से लॉन्च होगा लखनऊ में BSNL का 4G तो मैं आपको टेस्ट पूरा करके दिखाऊंगा। पे जो खबर निकल के आ रही है कि बीएसएनएल जो अपना 4G सबसे पहले रोल आउट करेगा, तमिलनाडु एरिया में रोल आउट करेगा ना, साउथ इंडिया में रोल आउट करेगा बीएसएनएल सबसे ज़्यादा 4G। उसके बाद कुछ मेजर सिटीज़ हैं जो पूरे भारत में कुछ बड़ी बड़ी सिटीज़ हैं, वहाँ पे भी देखने को मिलेगा। तो अगर मेरी साइड आता है तो मैं आपको बीएसएनएल का 4G दिखाऊंगा। और 5G के बारे में अभी नहीं बात करते हैं तब भी बेहतर है, क्योंकि बीएसएनएल को अभी ठीक से 4G तो हो जाने दो। जब bsnl 4g हो जाएगा तो जैसे ही bsnl 4g होगा उसके पास फाइबराइज्ड टावर होंगे, बीएसएनएल का बिल्कुल सेटअप तैयार होगा, उसको ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा, बस 100-200 करोड़ रुपए में आपको बीएसएनएल ईजिली 5G प्रोवाइड कर सकता है, क्योंकि बीएसएनएल एक स्टेप आगे चल रहा है और बीएसएनएल ऐसे ऐसे इक्विपमेंट्स लगा रहा है और ऐसी अपनी रणनीति बना रहा है। 75% टावर जो फाइबराइज्ड होंगे, तो आप सिर्फ ये नंबर सुन रहे होंगे 75% फाइबराइज्ड। फाइबराइज्ड का मतलब 0% लॉस होगा डेटा का, सारी चीज़ें कम्युनिकेशन सब कुछ जो है तार के थ्रू होगा, बाई एयर कुछ नहीं होगा। तो इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा कमाल की स्पीड देखने को मिलेगी। तो अभी आने वाले टाइम में हम लोग 4G के ऊपर ही बात करते हैं। जैसे 4G आएगा उसके बाद 5G के ऊपर बात करेंगे कि कैसा होगा बीएसएनएल का 5G। अभी प्राइवेट कंपनी भी 5G नहीं लेके आ पाई हैं, तो 5G के बारे में शायद से ना ही बात करें आप लोग तो ठीक है। तो आई होप आप सभी को ये वीडियो जो है पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और हाँ कोई भी डाउट अगर आपके मन में हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, 100% मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। और अगर टॉपिक अच्छा हो यानी कमेंट अच्छा हुआ तो उस पर एक वीडियो बना दूंगा स्पेसिफिक, क्योंकि कुछ लोग हैं जो ऐसे कमेंट्स करते हैं कि उन पे नॉलेज होता है, मतलब उन कमेंट्स में कुछ नॉलेज कंटेन होता है जिस पे मैं रिसर्च करता हूं, उसके बाद आपको वीडियो बना के दे देता हूं। इधर या इधर आपको चैनल का लोगो बन के आ रहा होगा, सिंपली से उस पर क्लिक कर लीजिए, सब्सक्राइब का बटन लिख के आ जाएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए।